Hi everyone, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So UGC NET December 2024 examination के लिए Teaching Aptitude के 10 मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आज मैं आपको बताने वाली हूँ। और स्टूडेंट्स ये ऐसे टॉपिक्स हैं जो कि पिछले 3 से 4 बार हुए एग्जामिनेशन में लगभग हर शिफ्ट में पूछे गए हैं। तो अगर आप भी ये 10 टॉपिक्स अच्छे से पढ़कर जाते हो तो बहुत इजीली आप सब Paper 1 में अच्छा स्कोर कर पाओगे। तो चलिए फिर इसी के साथ डिस्कशन को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले स्टूडेंट्स Teaching Aptitude का ये पूरा सिलेबस हमारे सामने है। मैक्सिमम स्टूडेंट्स को ये नहीं पता होता, खासतौर पर जो बच्चे पहली बार पेपर दे रहे हैं उनको ये चीज नहीं पता होती कि Paper 1 में बहुत से टॉपिक्स ऐसे हैं हर यूनिट में जो कि डायरेक्टली सिलेबस में मेंशन नहीं किए हैं लेकिन पेपर में आते हैं। अब जैसे कि Paper 1 में Teaching Aptitude का सबसे पहला टॉपिक जो मैं आपको बताना चाहती हूँ वो है ब्लूम्स टेक्सोनॉमी। अब अगर आप यहाँ पर देखोगे तो सिलेबस में ब्लूम्स टेक्सोनॉमी कहीं भी नहीं मिलेगा और आप 2018 के बाद का कोई भी पेपर उठाकर देख लो, आपको इस टॉपिक से हर शिफ्ट में सवाल देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो यही सब चीजें हमें समझनी है। तो सबसे पहला टॉपिक है ब्लूम्स टेक्सोनॉमी, जिसमें कि आपको पढ़ना है कि इसमें कितने डोमेन्स होते हैं, उन पर्टिकुलर डोमेन्स को कितनी कैटेगरी में डिवाइड किया होता है, इनके नाम और इनका सीक्वेंस आपको याद रखना बहुत ज्यादा जरूरी है। दूसरा टॉपिक आपको बताती हूँ Teaching Aptitude का, जो कि है लेवल्स ऑफ टीचिंग, जिसको हिंदी में शिक्षण का स्तर बोला जाता है। इसमें हमारे पास बेसिकली 3 लेवल्स होते हैं, मेमोरी लेवल, अंडरस्टैंडिंग लेवल और रिफ्लेक्टिव लेवल। आपको इनके सीक्वेंस के साथ इनके प्रोपोनेंट का नाम और इनके बेसिक फंक्शंस याद रखने हैं। तीसरा महत्वपूर्ण टॉपिक जो है that is related to your meta cognition. अब इस टॉपिक को अगर आप सिलेबस में ढूंढोगे तो आपको कहीं पर भी नहीं मिलेगा, लेकिन यहाँ से पिछले 2 से 4 सालों से सवाल पूछे जा रहे हैं। अब स्टूडेंट्स अगर आपको ये कंफ्यूजन हो रहा है कि मैम टॉपिक्स का कैसे पता करें, कि कहाँ से पढ़े, तो आप सबको हेल्प करने के लिए Paper 1 का एक Complete Course मैं लेकर आई हूँ, जिसमें स्टूडेंट्स हम आपको एग्जाम के लेवल के हिसाब से, अपडेटेड पैटर्न के हिसाब से और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स को बहुत अच्छे से एनालाइज करके पढ़ाते हैं। यहाँ पर हम रोज आपको 2 से 3 लाइव लेक्चर्स के साथ पेपर से पहले 100% सिलेबस तो कवर करवाएंगे ही, साथ ही आपकी हम टॉपिक वाइज एमसीक्यूज और पीवाईक्यूज के साथ प्रैक्टिस रिवीजन भी करवाते हैं, ताकि आपको ये पता चले कि जो टॉपिक आपने पढ़ा है उसमें से कैसे सवाल आज तक पेपर में आए हैं। न्यू बैच हमारा आज यानी कि इलेवेंथ नवंबर से स्टार्ट हो रहा है। अगर आप 1-2 दिन के बाद ये video देख रहे हो तो भी ये नंबर पर व्हाट्सएप के थ्रू कॉल या मैसेज करके कांटेक्ट कर सकते हो और इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो। अगर आपकी कभी लाइव क्लासेस मिस हो जाती हैं तो आप लोग उसी क्लास को रिकॉर्डेड फॉर्म में भी सेम डे या अगले दिन देख सकते हो। साथ ही स्टूडेंट्स आपको एक स्पेशल व्हाट्सएप ग्रुप में भी इस कोर्स में ऐड किया जाएगा, जिसकी खास बात यह है कि आप डायरेक्टली अपने टीचर्स के साथ कांटेक्ट कर सकते हो। आपको कोई भी डाउट है आप यहाँ पर शेयर कर सकते हो एंड हर क्लास के बाद आपको PDF प्रोवाइड करवाई जाएगी ताकि आपको अलग से नोट्स बनाने में अपना समय बर्बाद ना करना पड़े। बहुत ज्यादा जरूरी है कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन के लिए PYQs, तो इस 5000 सीरीज में हम आपके लिए 2018 से लेकर के 2023-24 तक के PYQs लेकर आए हैं, वो भी एक्सप्लेनेशन के साथ, एंड इसमें से ही आपको एज इट इज सवाल पेपर में देखने को मिल सकते हैं। अगर स्टूडेंट्स दिसंबर नहीं जून 2025 को क्वालिफाई करना आपका टारगेट है तो भी आज से ही हमारे साथ जुड़ सकते हो। इस कोर्स की वैलिडिटी जो है वो 1 ईयर रहने वाली है। एंड मैंने आपको बताया कि ये नंबर है, इस पर आप व्हाट्सएप के थ्रू कॉल या मैसेज कर लीजिए। साथ ही फ्री वीडियोस और मॉक टेस्ट के लिए Global Online App है, यहाँ से आपको पता चलेगा कि किस क्वालिटी का कंटेंट हम आपको देते हैं। सर्च बार में इस तरीके से कोर्स का नाम लिखिए, कंटेंट पर जाएंगे तो आप देखेंगे कंप्लीट कोर्सेज अवेलेबल है, हिंदी English अलग अलग। हर कोर्स में आपको ऐसे ही यूनिट वाइज फोल्डर्स मिलेंगे जहां पर unit wise mock test, PDF files जिसमें पूरा सिलेबस कवर किया गया है। साथ ही Video Lectures मिलेंगे जिसमें कि आपको एमसीक्यूज और थ्योरी कॉन्सेप्ट सब क्लियर करवाया गया है। साथ ही स्टूडेंट्स आप देख सकते हो कि अगर आप इस कोर्स को ज्वाइन करते हो तो आपके लिए स्पेशल लाइव क्लासेस हमारे Global Online App में डेली होती हैं, वो भी 2 से 3 क्लासेस। तो ये नंबर्स पर कॉल कर लीजिए, आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। इसी के साथ स्टूडेंट्स 3 टॉपिक्स मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ। फोर्थ इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है that is related to online learning platforms. Online teaching और लर्निंग से रिलेटेड प्लेटफॉर्म्स हैं जिसमें कि बहुत ज्यादा पूछे गए सवाल हैं पेडलेट से। दूसरा टॉपिक है आपका कहूत, ठीक है। तीसरा टॉपिक है सीसो, चौथा टॉपिक है LMS that is learning management system. ये सारी चीजें आपको सिलेबस में देखने को नहीं मिल रही हैं, लेकिन जैसे मैंने आपको बताया कोर्स में जाइए, इस पर्टिकुलर यूनिट में जाइए, यहाँ पर आपको वो सारे वीडियोस मिल जाएंगे, वो सारे टॉपिक्स मिल जाएंगे जो कि मैं आपको बता रही हूँ, जो कि पेपर में बहुत बार आए हैं, ठीक है। 4 इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बता दिए। अब फिफ्थ इंपॉर्टेंट टॉपिक है मेमोरी। अब मेमोरी में आता है हमारे पास लर्नर्स मेमोरी। अब आपको पता है कि हर व्यक्ति का याद रखने का, सोचने का, समझने का तरीका अलग होता है, तो ये लर्नर्स मेमोरी के अंदर आता है। इसमें जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है वो है इसके डिफरेंट टाइप्स। डिफरेंट टाइप्स में आ जाता है हमारे पास इम्प्लिसिट मेमोरी, हमारे पास आता है एक्सप्लिसिट मेमोरी। आगे भी इनके छोटे-छोटे से टर्म्स है, बहुत ही छोटा और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक ये है, ठीक है। तो आपको इसको जरूर पढ़कर जाना है।
सिक्स्थ इंपॉर्टेंट टॉपिक अगर मैं आपको बताऊं तो वो है models of teaching. Models of teaching, models of teaching में हमारे पास अगर मैं पिछले दो से तीन बार हुए ugc net की बात करूं तो कोहलबर्ग्स थियरी बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। कॉग्निटिव अप्रेंटिसशिप मॉडल बहुत ज्यादा जरूरी है। इसके अलावा राउंड रॉबिन मॉडल बहुत ज्यादा जरूरी है, इंफॉर्मेशन डेवलपमेंट मॉडल बहुत ज्यादा जरूरी है। तो ये सब हम लोग लाइव क्लासेस में आपको पढ़ाएंगे। तो ये है टीचिंग के मॉडल्स, जहां से 2022 के बाद से हर बार सवाल आ रहे हैं। आप 2022 से लेकर के 2024 तक हुए हर पेपर को देख लो, मल्टीपल शिफ्ट्स देख लो, आपको मिलेगा ही मिलेगा ये टॉपिक। इसके अलावा स्टूडेंट्स, अगर आपको लग रहा है कि ये वीडियो इंपॉर्टेंट है और आप चाहते हो कि ऐसे ही मैं हर यूनिट के रिसर्च के, कम्युनिकेशन के, हायर एजुकेशन के ऐसे ही यूनिट वाइज दस इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बताऊं जो कि सिलेबस में मेंशन नहीं है लेकिन पेपर में आते हैं, अगर आप चाहते हो कि मैं ऐसे वीडियोस आपके लिए लेकर आऊं तो मुझे कमेंट करके बता दो ताकि मैं आप लोगों की जरूरत के हिसाब से वीडियोस को अपडेट कर सकूं, ठीक है। सो आई थिंक सिक्स टॉपिक्स हो चुके थे। सेवेंथ इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है वो है हमारा स्वयं पोर्टल, ठीक है। सेवेंथ टॉपिक है स्वयं पोर्टल। तो स्वयं कब बना, क्यों बना, कितने कोऑर्डिनेटर्स हैं, वो सब आपको याद होने चाहिए। इसमें PYQs को पढ़ लो, वो आपके लिए काफी रहेगा। एंड स्टूडेंट्स, इस कोर्स की एक बात और बताती हूँ, यहाँ पर जैसे आपको 45 वीडियोस देख देख रहे हो, इसके अलावा लाइव वीडियोस हैं, ठीक है। आप कोई भी टॉपिक पढ़ा रहे हैं, जैसे मान लो यहाँ पर मैं लाइव क्लास में आपको स्वयं पढ़ा रही हूँ, तो खास बात यह है इस कोर्स की कि पहले आपको स्वयं के कॉन्सेप्ट क्लियर किए जाएंगे, फिर इस टॉपिक में से कैसे क्वेश्चंस आए हैं वो आपको बताया जाएगा, ताकि आपने क्या पढ़ा, कैसे सवाल आएंगे, उसका आपको एक क्लियर आइडिया होता रहे, ठीक है। एट्थ टॉपिक है स्वयं प्रभा। तो ये भी बहुत ज्यादा जरूरी टॉपिक है। स्वयं और स्वयं प्रभा दोनों अलग अलग चीजें हैं। स्वयं के साथ सेवंथ में ही मैं मूक को भी इंक्लूड करूंगी, थोड़ा बहुत इसका भी पढ़कर चले जाना, ठीक है। इसके अलावा स्टूडेंट्स नाइन्थ इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है हमारा इवैल्यूएशन, दैट इज मूल्यांकन। इवैल्यूएशन क्यों जरूरी है, कैसे मूल्यांकन किया जाना चाहिए, इसके टाइप्स में से सवाल बहुत ज्यादा आते हैं। बेसिकली पहले जो था सिर्फ चार टाइप्स के मूल्यांकन पूछे जाते थे पेपर में, लेकिन अभी चार से पांच और नए टाइप्स को ऐड किया गया है जिसको हम PYQs के साथ डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। और लास्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक आपको बताती हूँ, चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम।
ये एक ऐसा टॉपिक है जहां से आपको डायरेक्ट क्वेश्चन देखने को मिलेगा। अब जैसे थर्टी प्लस शिफ्ट्स में Paper 1 कंडक्ट करवाया जाता है तो सिर्फ पाँच सात ही ऐसी शिफ्ट्स है जहां पर इस टॉपिक में से सवाल देखने को मिलता है। तो चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम के बेसिक रूल्स, इसके अंदर जो एबीसी आता है, एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट आता है, ये आपको पढ़कर जाना है। डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा, बिल्कुल छोटा सा टॉपिक ये हमारे पास है। ठीक है स्टूडेंट्स, सो ये दस इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मैंने आपको बता दिए जो आपको बिल्कुल मिस नहीं करने हैं। ऐसे तो Teaching Aptitude के सिर्फ पांच एमसीक्यूज ही आपकी शिफ्ट में आएंगे, लेकिन ये दस टॉपिक्स मैंने इसलिए बताए ताकि आपकी शिफ्ट में किसी में से भी अगर सवाल बने तो आपको कोई परेशानी ना हो। तो एटलीस्ट आपको ये दस टॉपिक्स पढ़कर जाने ही हैं। ऑलराइट, सो इसी के साथ स्टूडेंट्स आज के डिस्कशन को एंड करते हैं। कोई भी डाउट है तो आप कमेंट कर दीजिए या फिर ये नंबर पर व्हाट्सएप के थ्रू कभी भी आप मुझे कॉल या मैसेज कर सकते हो। ठीक है, so thank you so much and all the very best.